ये खुशी का दिन है क्योंकि राजस्थान का एक लाल उपराष्ट्रपति बन गया है।
नहीं, ये राजस्थान की बात नहीं है, मुझे लगता है पूरे देश के लिए है एक खुशी का अवसर। जब कोई व्यक्ति अपने मेरिट पर, अपनी खुद की काबिलियत पर देश के इतनी ऊंची पोजीशन पर पहुंचता है तो हर नागरिक को इस बात की खुशी होनी चाहिए कि आज जो डिज़र्व करता है, ना कि जिस परिवार में पैदा हुआ हो और जो देश के लिए जिसने काम करा हो, चाहे जुडिशरी में काम करा हो, चाहे लेजिस्लेचर में काम करा हो, दोनों में काम करा हुआ है धनखड़ साहब ने और देश सेवा करी हुई है और वो आज इस पोजीशन पर पहुंचे हैं। एक किसान पुत्र जो साधारण परिवार से हैं वो आज इस पोजीशन पे पहुंचे हैं, अपनी काबिलियत पे पहुंचे, तो ये खुशी का अवसर है।
निश्चित रूप में खुशी का अवसर है। क्या आपको लगता है कि जो लेगेसी वेंकैया नायडू या दूसरे लोगों ने शुरू की है, धनखड़ साहब उसको बहुत अच्छे से निर्वाह कर पाएंगे? क्योंकि वेंकैया नायडू एक घोर पॉलिटिकल व्यक्ति थे और कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेसी से आ रहे हैं, पॉलिटिकल अनुभव उनका भी है, लेकिन धनखड़ साहब के मुकाबले वेंकैया नायडू ज़्यादा पॉलिटिकल व्यक्ति थे। तो क्या आपको लगता है कि वो लेगेसी ये आगे बहुत अच्छे से निभा पाएंगे?
देखिए, सबकी अपनी अपनी पर्सनैलिटीज़ होती है और किसी को इस तरह का कंपैरिजन करना तो असंभव है। वेंकैया नायडू साहब हुए, उनका अपना एक एक्सपीरियंस था, राजनीतिक तजुर्बा था, सामाजिक तजुर्बा था। वो भी एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने खुद अपनी काबिलियत से उस स्थान तक पहुंचे। उसी तरह धनखड़ साहब का भी अपना एक अनुभव है, अपनी काबिलियत है। जैसे मैंने कहा, उनको लेजिस्लेटिव का भी एक्सपीरियंस है, उनको जुडिशरी का भी एक्सपीरियंस है और ये सब मेहनत करते हुए, देश सेवा करते हुए आज वो इस पोजीशन पे पहुंचे।
आप हमेशा उनसे मिलते रहे हैं, क्या अनुभव है आपका उनके प्रति, व्यक्तिगत अनुभव क्या है?
बहुत नॉलेजेबल हैं, बहुत बहुत सिंपल और साधारण हैं, बहुत लोगों से बहुत खुल के मिलते हैं। एक तरह से तो मैं कहूँ कि वो प्रोटोकॉल का ध्यान नहीं रखते, वो एकदम से आपको गले लगाएंगे। अब वो उपराष्ट्रपति हैं तो हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि उनकी प्रोटोकॉल बनी रहे। बहुत विटी हैं, बहुत विटी हैं और वो लगातार इस तरह से लोगों को का मनोरंजन करके रखते हैं। वो कहानी बहुत अच्छी बताते हैं।
धन्यवाद सर। Rajyavardhan Singh Rathore साहब हैं, वो भी 11 अकबर रोड पहुंचे हैं, 11 अकबर रोड के लिए आए हैं। चूंकि देखिए बैरिकेड लग चुका है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बधाई देने के लिए पहुंचे हैं। लगातार अब वीआईपी, सांसद, केंद्रीय मंत्री वो सब पहुंच रहे हैं 11 अकबर रोड। मेरे ठीक पीछे 11 अकबर रोड है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय जगदीप धनखड़ को बधाई दे रहे हैं। अभी राज्यवर्धन राठौर साहब को आपने सुना, उन्होंने बताया कि जितना उनके पास सार्वजनिक जीवन का अनुभव है उतना ही जुडिशरी का अनुभव है और प्रोटोकॉल नहीं निभाते हैं। आम लोगों से या अपने लोगों से खुलकर मिलने में उनको ज़्यादा मज़ा आता है। तो वैसे है जगदीप धनखड़।